सो गाइस हम आ चुके हैं कॉपी पे। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे अधिकतम शक्ति स्थानांतरण प्रमेय means maximum power transfer theorem. This theorem is very important of examination purpose. Guys यह क्वेश्चन जो है पेपर में पाँच मार्क्स का पूछा जाता है और गाइस यह आज की लास्ट प्रमेय, मतलब आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग आज यह लास्ट प्रमेय है। वैसे तो थियरम्स जो इस तरीके की हैं पूरे पंद्रह या सोलह प्रकार की होती हैं, बट गाइस आपको जो जानना था पूरे सिर्फ छः या सात प्रकार से जानना था, जो कि हमने आ-, पिछले वीडियोस में सब कुछ डिस्कस कर दिया। पूरी वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर के प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। सो गाइस आज का जो टॉपिक से पाँच नंबर का पूछा जाता है, ध्यान रहे यह क्वेश्चन जब पूछा जाएगा तो इसके साथ एक न्यूमेरिकल भी आएगा, तभी यह पाँच नंबर का क्वेश्चन बन सकता है, अन्यथा यह थ्री मार्क्स का बनेगा। यानी इन थियरम से गार-, मतलब गाइस गारंटी हमारी है कि एक दो थियरम आपको पेपर में देखने को मिल जाएगी, या साथ ही आपके स्कूल कॉलेजेस में कोई ना कोई गाइस आपको पूछ ही लेगा यह क्वेश्चन भैया बता दो हमको। सो गाइस आज की चलिए हम सब लोग पहले फटाफट से बात कर लेते हैं टॉपिक पर। अ, यहाँ पे देख सकते हैं आप P is equal to, देखिए पहले हमने सीधे सीधे लिख दिया P का भैया फार्मूला तीन होते हैं, P is equal to I square R, P is equal to V I और P is equal to V square upon R, यही फार्मूले होते हैं और मात्रक जो होगा वाट होगा। अब देखिए यह प्रमेय क्या करती है गाइस, इसके बारे में समझ लीजिए थोड़ा सा। देखिए इस प्रमेय के अनुसार किसी विद्युत परिपथ में, यानी कोई हमारा इलेक्ट्रिक सर्किट है, में सोर्स द्वारा, जो हमारे वोल्टेज या करंट सोर्स जो भी होंगे, सोर्स द्वारा लोड को अधिकतम शक्ति स्थानांतरित की जाती है। ध्यान दीजिएगा मैक्सिमम, इसका मतलब यही हुआ भैया जो सोर्स है वह लोड को सबसे ज्यादा शक्ति मतलब पहुंचाएगा, ठीक है, रीच करेगा। तो क्या होगा जब लोड, कब ऐसा कारण होगा गाइस, जब लोड प्रतिरोध आरएल का मान, कब ऐसा कंडीशन होती है कि भैया मतलब अधिकतम शक्ति स्थानांतरित कर देगा, जब लोड प्रतिरोध आरएल का मान सोर्स के आंतरिक प्रतिरोध आरआई के बराबर होता है, जबकि सोर्स का आंतरिक प्रतिरोध यानी जो सोर्स है उसका आंतरिक प्रतिरोध आरआई जो है वो थेवेनिन प्रतिरोध आरटीएच के बराबर होता है गाइस, इस कंडीशन में आपकी अधिकतम शक्ति स्थानांतरित होती है। अर्थात, अर्थात क्या हुआ दोस्तों, दिए गए परिपथ में सोर्स द्वारा लोड को, दिए गए परिपथ में सोर्स द्वारा लोड को प्रतिरोध आरएल को अधिकतम शक्ति स्थानांतरित होगी जब कंडीशन होगी जो लोड है वो आंतरिक प्रतिरोध के बराबर हो जाएगा, लोड रेजिस्टेंस आंतरिक प्रतिरोध के बराबर होगा तभी होगा। एक सर्किट देख लीजिए इसी तरीके से बनता है, यानी जो वोल्टेज और आर आई है ये आंतरिक रेजिस्टेंस को दिखाता है, इंटरनल, are से मतलब रेजिस्टेंस, आई मतलब इंटरनल रेजिस्टेंस, तो यह पूरा सोर्स को दिखाता है क्योंकि ये बाहर नहीं होता, बैटरी के अंदर ही होता है, और ये आपका लोड है, तो जिस कारण से ये आपकी पूरी सर्किट बन जाएँगे और ये आपका ये सोर्स को दिखाएगा। सो गाइस इसके बारे में कुछ और भी आपको जानना है, जैसे कि भैया इसका प्रूफ हम कर दें कि कैसे ये कारण होता है कि यह भैया की पूरा शक्ति स्थानांतरण करेगा। ध्यान रहे दोस्तों पिछली बार ये पूछा गया था, इसलिए इसको अच्छे से पढ़ लेना, सभी थियरम्स को पेपर में पूछा जाएगा, घबराने की कोई जरूरत नहीं, दो तीन बार रिवीजन करोगे तो आपको आ जाएगा।
प्रूफ देखिए क्या है, दिए गए परिपथ में एक वोल्टेज सोर्स भी, दिए गए परिपथ में एक वोल्टेज सोर्स भी जिसका आंतरिक प्रतिरोध आर आई है एवं लोड रेजिस्टेंस आर एल, एवं load resistance R L, R L होगा, तब धारा का मान I is equal to दोस्तों ज्ञात करेंगे V upon R L plus R I से। अब देखिए आई तो आपने फाइंड कर लिया। अब देखिए आप लोड रेजिस्टेंस आर एल के क्रॉस विद्युत शक्ति यानी पावर यानी electric power P is equal to I square R होता है, लेकिन लोड की बात करें तो आर एल हो जाएगा। अब दोस्तों या हम करके हमने आई की वैल्यू अभी प्राप्त की तो हमने वही आई की वैल्यू यहाँ रख दिया जो कि इक्वेशन वन बना लिया। ज्यादा कुछ हमने नहीं किया, घबराने की कोई जरूरत नहीं। देखिए दोस्त आपका क्या हुआ कि जो समीकरण एक में V तथा आर आई का मान, V और आर आई का मान स्थिर रहेगा, क्योंकि दोस्त जो बैटरी है 12 वोल्ट के तो 12 वोल्ट ही देगी, अगर उसका इंटरनल रेजिस्टेंस एक ओम या एक ओम से कम है तो उतना ही रहेगा जो कि स्थिर ही रहेगा। केवल दोस्तों बदलेगा तो आर एल यानी आर एल के मान में परिवर्तित किया जा सकता है और कुछ नहीं कर सकते। अब देखिए क्या होगा आपका, अतः अधिकतम शक्ति यानी पी मैक्स ज्ञात करने के लिए शक्ति P को आर एल के सापेक्ष अवकलन करके शून्य के बराबर रखते हैं। कि ऐसा इसलिए दोस्तों क्योंकि भैया एक तरफ कांस्टेंट रहेगा तो उस तरह से जीरो हो जाएंगे, तो जीरो के बराबर रख देने पे ऐसा इसलिए क्योंकि भैया पी मैक्स निकालना है, अधिकतम इस, मतलब शक्ति स्थानांतरण के बारे में हमें ज्ञात करना है, इसलिए हम उसका क्या करते हैं, ये जो ये वाला मतलब पी इक्वल टू हमने माना है उसका अवकलन करके जीरो के बराबर रखते हैं। अब दोस्तों इसको देखो थोड़ा सा साइड में रखते हैं, अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो देखिए क्या हुआ, जो D P upon D R L मतलब आर एल के सापेक्ष हमने अवकलन किया तो जीरो हो गया बराबर। अब हम क्या करेंगे, वही चीज यहाँ पे लिखी गई, लेकिन दोस्तों ये जो P है ना ये अलग एक कोष्टक फॉर्म में होता है, तो इस अपने अवकलन तो पड़ा होगा, तो उसी अवकलन को यहाँ पे हम देखिए अवकलन फॉर्म में रख करके जीरो कर लिए हैं। अब दोस्तों अब यहाँ पे अवकलन आप किस तरह करेंगे मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आप भाग विधि अवकलन का नियम उपयोग करेंगे। क्या होता है भाग विधि नियम का उपयोग, देखो पहले तो होता है जो अंश होता है अंश होता है, यानी ये न्यूमिनेटर होता है ये डिनोमिनेटर, तो सबसे पहले डिनोमिनेटर लिख दिया जाता है। ध्यान दीजिए सबसे पहले डिनोम, यहाँ भी स्क्वायर इसके लिए गाइस आर एल के सापेक्ष हो रहा है इसलिए भी स्क्वायर कांस्टेंट है, वो पूरी तरीके से कॉमन होकर इधर आ जाएगा। सो गाइस अब देखिए क्या होगा, तो आप यहाँ पे न्यूमिनेटर या डिनोमिनेटर आप लिखेंगे, सबसे पहले डिनोमिनेटर, फिर आर एल का अवकलन करोगे तो वन हो जाएगा, इंटू आर एल करोगे, और जो आपका यहाँ पे जो आपका डिनो, डिनोमिनेटर था, डिनोमिनेटर का अवकलन होगा यहाँ पे, यानी डेरिवेटिव होगा। तो दोस्तों यहाँ आर एल तो था ही आपका पहले से, लेकिन ये आपको पता है कि टू आगे जाता है, यक्स के पावर एन वाला फार्मूला जब लगाओगे n x power n minus one हो जाता है, तो इसके अकॉर्डिंग दोस्तों टू आ जाएगा, इसके पावर वन बचेगी, इंटू इसका अंतर वाला जब पुनः करेंगे आर आई का जीरो हो जाएगा लेकिन आर एल का वन हो जाएगा दोस्तों, इस तरीके से हो गया। और नीचे जो होता है यानी डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर के पावर फोर हो जाता है, यानी उसका वर्ग हो जाता है, इज इक्वल टू जीरो चल रहा है। अब दोस्तों देखना इसको हम इधर फेंक देंगे, मतलब इधर ट्रांसफर कर दिए और साथ में भी को भी इधर ट्रांसफर कर दिए, तो पूरा टोटली गाइस क्या हुआ, जीरो हो गया।
क्या हुआ, टोटली टोटली जीरो हो गया। अब दोस्तों बचेगा क्या आपके पास, आपके पास यही अंदर वाली चीज बचेगी, तो यही चीज लिखा गया है। अब दोस्तों क्या किया जा रहा है यहाँ पे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो देखो R L plus R I है और यहाँ पर भी वही चीज दिखने को मिली। तो दोस्तों हमने क्या किया कि दोनों में से कॉमन कर लिया। तो दोनों में से जब दोस्तों कॉमन कर लिया तो यहाँ एक बचा रहेगा R L plus R I जो कि यहाँ हो गया, और यहाँ से तो पूरा एक कॉमन हो गया, तो ओनली बचेगा माइनस टू आर एल जो कि यहाँ लिखा is equal to zero हो गया। अब दोस्त इस वाली चीज को फिर से हमने नीचे ट्रांसफर कर दिया, यानी फेंक दिया एक प्रकार से कह सकते हैं, तो वो भी जीरो हो गया। अब दोस्तों जैसे वो जीरो हुआ तो हमारे पास सिर्फ ये अंदर वाला मटेरियल्स बचे और यहाँ पे देख सकते हैं इतनी चीज इक्वल टू जीरो रहेगी। दोस्तों आपको पता है कि टू आर एल में से आर एल घटाएंगे तो माइनस में आर एल है तो वही रहेगा, और इस आर एल को इधर ट्रांसफर करेंगे तो माइनस से प्लस हो जाएगा, यानी R I is equal to R L हो जाएगा। गाइस यही चीज आपकी हो गई। तो आपने देखा कितने अमेजिंग तरीके से प्रूव हो गया कि भैया आर एल मतलब इंटरनल रेजिस्टेंस जब लोड रेजिस्टेंस के बराबर होगा तभी अधिकतम शक्ति स्थानांतरण का काम होगा। तो इसके बारे में कुछ और विशेष बातें हैं उसको आपको जानना बहुत जरूरी है। क्या विशेष बातें हैं आइए समझते हैं। देखिए, अतः किसी भी सोर्स द्वारा लोड को, किसी कोई सोर्स है उसको लोड को अधिकतम शक्ति स्थानांतरण की स्थिति में लोड का प्रतिरोध आर एल सोर्स के आंतरिक प्रतिरोध के बराबर होना चाहिए, वही मैंने बताया और लिखा भी गया है। अब देखिए कुछ और कंडीशन बनी जिसको मैंने स्टार बना के लिखा है। मैक्सिमम पावर ट्रांसफर की स्थिति में लोड वोल्टेज VL का मान सोर्स वोल्टेज VTS का आधा होता है। अब गाइस यहाँ तो हमने बोल दिया इतनी चीज होती है, लेकिन कैसे होती है दोस्तों ये चीज आपको बहुत जरूरी है समझना, ठीक है, क्योंकि इसका अभी देखिए हम प्रूफ भी आपको दिखाएंगे। तो प्रूफ देख लीजिए गाइस, आपके सामने ये देखिए प्रूफ रहा। देखिए चूंकि चूंकि आपने क्या किया V L is equal to I R L होता है, आपने पढ़ा है V is equal to I R, तो लोड के लिए बात हो रही तो लोड लिख देंगे। लेकिन दोस्तों हम I is equal to V upon R L plus I जानते हैं, ये चीज लिख देंगे। तो आप देखिए चूंकि देखिए आपने मैक्सिमम पावर ट्रांसफर के लिए पढ़ा कि भैया I R L के बराबर होगा, तो यही I L में ले जाके दोस्तों इसका मान रख देंगे। अब चाहे इसको ले जाकर रखिए, बात तो ही हुई। अब देखो आई रखोगे तब पर भी कट जाएगा, तो I is equal to two R L हो जाएंगे, क्योंकि एक एक दो हो जाएंगे यहाँ पे, तो टू आर एल। अब देखो दोस्तों V L is equal to, ध्यान दीजिएगा, V L is equal to क्या होता है, V into R L upon two R L हो जाएगा। मतलब क्या, तो दोस्तों यहां से आई की वैल्यू आई, तो इस वाले वैल्यू को ले चलें दोस्तों हम यहाँ पे रख दिए। तो जैसे ही दोस्तों रखें और यहाँ कट गया, तो आपने देखा क्या, V L is equal to V by two, मतलब क्या कि जो वोल्टेज था मेन वाला उसका आधा वोल्टेज प्राप्त होते हैं। अब देखिए अगली एक कंडीशन है, स्टार बना के हमने उसको भी लिख दी कि भैया जब मैक्सिमम पावर ट्रांसफर की स्थिति कंडीशन में लोड रेजिस्टेंस आरएल में विद्युत शक्ति सोर्स की संपूर्ण चौथाई का एक भाग होता है, मतलब जितनी शक्ति होगी उसका एक चौथाई ही वहां पे खपत होती है। इसका भी प्रूफ देखते हैं। देखिए इसलिए चूंकि आपका चूंकि क्या है, P equal to I square R L, L का मतलब लोड के लिए बात की जाए, जबकि आप जानते हैं P equal to I square R होता है, हमने शुरुआत में ही बता दिया। दोस्तों आई की जो वैल्यू है वो हम यहीं से ले लेंगे क्योंकि यहाँ हमने निकाल लिया है, तो वही चीज रख लेंगे और देख सकते हैं आर एल से आर एल कट गया।
अब देखो दोस्त, अब आपने P is equal to V square upon four R L बच गया, लेकिन चूंकि दोस्तों आपने R L is equal to R I पढ़ा है, इसलिए दोस्तों P is equal to V square upon R I एक फार्मूला होता है P की, जो कि यहाँ आर एल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी P L is equal to, इसलिए आपका देखिए यहाँ पे इसलिए आपका क्या हो जाएगा कि जो आपका P L is equal to P by four, मतलब क्या कि जो संपूर्ण शक्ति का एक चौथाई ही होता है, ये आपने प्रूव भी कर दिया। सो गाइस अब अगली अपनी एक और नई कंडीशन है जिसको आप समझ लीजिए। वो कंडीशन क्या है गाइस कि मैक्सिमम पावर ट्रांसफर की स्थिति में सोर्स की जो दक्षता होती है यानी इफिशियंसी होती है वो 50% ही होती है। सो गाइस वो क्या है आपकी 50%, देखिए एफिशिएंसी जो आपकी है आउटपुट अपान इनपुट। ध्यान देना दोस्त, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स जब पढ़ोगे या कोई और सब्जेक्ट या कहीं भी पढ़ो और वहां बात आ जाए एफिशिएंसी की यानी दक्षता की, तो दक्षता आप हमेशा क्या करेंगे, आउटपुट कितना प्राप्त हो रहा है बटे में इनपुट कितना है, भाग दे देंगे, आपकी एफिशिएंसी आ जाएगी। तो देखिए आउटपुट हमें आई स्क्वायर आर एल प्राप्त होगा, जबकि इनपुट हमने I square R I plus R L दिया। तो अब यहाँ पे जो कंडीशन दोनों बराबर होती थी उसके अकॉर्डिंग हमने रख दिया, तो टू आर एल मिल गया। अब देखिए आई स्क्वायर आर एल से कट गया तो एक बटे दो आया, यानी ईटा से प्रदर्शित करते हैं, परसेंट फॉर्म में ले लेंगे, ईटा इज इक्वल टू मतलब परसेंट ईटा एक बटे दो सौ, यानी फिफ्टी परसेंट आपको दक्षता प्राप्त होती है। गाइस इतना तो आपने अभी तक समझ ही लिया, लेकिन अगर आप इसका एप्लीकेशन नहीं जानेंगे तो मतलब पूरी तरीके से नहीं समझ आएगा, क्योंकि भैया हमने तो पढ़ लिया, सब कुछ जान भी लिया, लेकिन अब इसका यार उपयोग कहाँ पर करेंगे। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं application of maximum power transfer theorem. तो सबसे पहला इसका उपयोग है, इसका उपयोग मुख्यतः कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन सिस्टम में किया जाता है। साथ में दूसरा उपयोग गाइस और भी उपयोग किया जाता है, लेकिन दो ही हमने यहाँ पे लिख दिए हैं। इस प्रमेय का उपयोग कारों को आसानी से सेल्फ स्टार्ट करने के लिए guys maximum power transfer theorem का यूज किया जाता है। सो गाइस अभी तक तो आपने सिर्फ थियरम्स के बारे में समझी, थोड़ी बड़ी थियरम थी, अच्छे से समझना था इसलिए थोड़ा टाइम लगा, लेकिन कोई बात नहीं। अब गाइस आप लोग के लिए एक मैं न्यूमेरिकल्स आपको मैं बता दूं यहाँ पे, जो कि बहुत अच्छा न्यूमेरिकल है, इसी के लिए बिल्कुल है भाई। और न्यूमेरिकल क्या कह रहा है मैं वहां पे बता दूं। देखिए कह रहा है कि आरएल का मान निकालो, यानी फाइंड आरएल। मैं हिंदी में पढ़ दे रहा हूं बुक से आपके, लेकिन आप यहाँ पे क्या करेंगे कि भैया क्वेश्चन को नोट कर लेंगे। कहा जा रहा है कि आरएल का मान निकालें जिसके लिए उसमें अधिकतम पावर अंतरित हो, अंतरित हो, ये दिया है क्वेश्चन। और गाइस उन्होंने पेपर में जो बनाया है सर्किट, वो मैं बना दूं कि भैया इन्होंने इस तरह की एक सर्किट बना दी है। हमने काफी वीडियोस देखी बट हमें यूट्यूब पर समझ नहीं, इसलिए हमने अपने मन से एक न्यूमेरिकल चूज कर लिया है। ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरीके से गाइस, सो इस तरीके से देख सकते हैं ये आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, और यहाँ पे गाइस आर एल हो गए, और यहाँ पे गाइस आपका थ्री ओम हो गया, यहाँ पे एक ओम हो गया, यहाँ पे एक ओम हो गया, और यहाँ भैया हमने लगा दी तीस वोल्ट की बैटरी। सो गाइस इतनी चीज यहाँ पे दी गई है और हमें फाइंड करना है आर एल यहाँ पर कितना लगेगा और कि कब, जब उसमें अधिकतम शक्ति आंतरित हो यानी प्रवाहित हो, तब के लिए इसका मान कितना होगा। सबसे पहले गाइस हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर हम लोग VTH को फाइंड करेंगे। जी हाँ, आपने सही सुना, VTH को बिल्कुल फाइंड किया जाएगा। वो कैसे गाइस, देखिए यहाँ पे जो आपका थेवेनिन सर्किट, यहाँ पे आपको बनाना होगा थेवेनिन सर्किट में फॉर्म में, ठीक है। थेवेनिन सर्किट, थेवेनिन सर्किट आपको बनाना होगा। तो गाइस देखिए थेवेनिन सर्किट आपकी कैसे बनेगी, इस तरह से आपके बैटरी सोर्स लग गई, इस तरीके से आपका हो गया, और यहाँ पे इस तरीके से लग गए और इस तरीके से, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका ए और बी, हमने लोड को निकाल दिया और यहाँ पे आपका देख सकते हैं 30 वोल्ट लगा हुआ है गाइस, ठीक है। थेवेनिन सर्किट में, थेवेनिन में हम लोग क्या करते हैं, VTH को ही शायद ज्ञात करते हैं, ठीक है, बिल्कुल सही है। VTH is equal to जो आपका यहाँ पे मिलेंगे, चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पे आपका मिला है एक ओम और यहाँ पर भी एक ओम और इधर तीन ओम, इधर तो धारा जाएगी नहीं। तो VTH का जो गाइस फार्मूला, इस क्वेश्चन के बारे आप जरूर मैच कर लीजिएगा, मैं बता दूं क्योंकि बुक में भाई थोड़ा बहुत एरर वगैरह दिया रहता है। तो VTH guys आप यहाँ पे कैसे फाइंड करेंगे, ध्यान दीजिएगा। VTH जो आप यहाँ पे फाइंड करने वाले हैं, VTH is equal to यहाँ पे आपका हो जाएगा थर्टी बाई टू, ठीक है, थर्टी बाई टू यानी आपका जो वोल्टेज, मैं एक बार आपकी थियरम देख दूं तो अच्छा रहेगा काफ़ी। जी हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका लोड वोल्टेज के साथ था कि V by two करके था यहाँ पे, तो V T H equal thirty by two हो जाएगा, ठीक है। V, V is equal to I R होता है, लेकिन यहाँ पे जो आपने फार्मूला पढ़ा है V L is equal to एक प्रकार से होते हैं, ठीक है। V L is equal to यहाँ पे इस फार्मूले के अकॉर्डिंग शायद इन्होंने बुक में दिया है, क्योंकि बुक में गाइस जो होता है ना वो शॉर्टकट दे रहा है, तो घबराना मत यार दोस्त अगर यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ी बहुत एरर हो जाती है न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम, क्योंकि यहाँ बुक में से ऐसे कुछ टाइप्स के दिए थे, तो यहाँ पे कुछ और लेक्चर्स की वजह से इतना जल्दी किया जा रहा है। तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे आपके पंद्रह वोल्ट सीधे सीधे मिल जाएंगे थेवेनिन सर्किट। अब गाइस थेवेनिन सर्किट आपको मिल गई, तो आप क्या करेंगे, थेवेनिन, थेवेनिन रेजिस्टेंस निकालेंगे। ध्यान दीजिएगा, इसके बाद आप क्या करेंगे, रेजिस्टेंस निकाल लेंगे। तो रेजिस्टेंस गाइस थेवेनिन का रेजिस्टेंस कैसे निकालना है आपको पता है कि भैया वोल्टेज सोर्स को हम शॉर्ट कर देते हैं और इसी की मदद से यहाँ पे मान लो इस तरीके से रेजिस्टेंस है, हमने शॉर्ट कर दिया, इस तरीके से जोड़ दिया, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस यहाँ पर, यहाँ पे बी हो गया, यहाँ पे ए हो गया, यहाँ पे हम लिखेंगे आर टी एच और यहाँ पे हम इसके अकॉर्डिंग लिखेंगे वी टी एच, ठीक है। तो यहाँ पे आपका गाइस कितना था, तीन ओम, यहाँ पे एक ओम, यहाँ के एक ओम। अब यहाँ पे गाइस अगर हम देखिए आर टी एच फाइंड करते हैं, R T S equal to क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे तीन है तो थ्री हो जाएगा प्लस, अब यहाँ पे देख लीजिए वन पैरेलल टू वन यानी हो जाएगा दोस्तों यहाँ से आपका हो जाएगा three plus one by one by two हो जाएगा, यानी टोटल गाइस यहाँ से मिलेंगे तीन में यहाँ मल्टीप्लाई जाए six plus one by two यानी seven by two is equal to three point five ohm का रेजिस्टेंस मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे ये देखिए ये दोनों पैरेलल का चिन्ह है और ये दोनों वन है, ठीक है। इसका आपको ध्यान रहे, इस तरह से ज्ञात करते हैं। तो इस तरीके से गाइस आपने ये पढ़ लिया। अब आपने मैक्सिमम, ध्यान दीजिएगा, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर, ठीक है, transfer, maximum power transfer of load, हमने शॉर्टकट में थोड़ा लिख दिया। तो इस तरीके से जब कंडीशन होती है तो गाइस आपने पढ़ा है कि जो R L is equal to होता है वो आर टी एस के बराबर होता है, यानी दोनों बराबर हो गए तो 3.5 ओम का रेजिस्टेंस आ गया। सो गाइस इतनी चीज जैसे हो जाती है तो आप एक रेजिस्टेंस मतलब एक सर्किट बना सकते हैं जो कि बिल्कुल हूबहू उसके अकॉर्डिंग होगी, आपके थियरम के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से कुछ आपकी सर्किट बनकर रेडी होगी, ये देखिए इस तरीके से गाइस। तो यहाँ पे देखिए ये आपका आर एल ऐसे रहेगा, यहाँ पे बी रहेगा, यहाँ पे ए रहेगा, और यहाँ पर गाइस क्या रहेंगे, आर टी एच हो जाएंगे जो कि 3.5 ओम है, और यहाँ पे गाइस आपका 15 वोल्ट हो जाएगा क्योंकि भी का आपने मान निकाल लिया वी टी एस का। तो गाइस यहाँ पे इतनी चीज आ जाती है। अब देखिए आपको क्या करना था कि भैया आपको आर टी एस निकालने थे, मतलब लोड रेजिस्टेंस निकालना था, यही देखो हमने कहा था, आपने निकाल भी लिया। लेकिन अब हम गाइस यहाँ पे क्या करते हैं, थोड़ी हम पावर को भी निकाल देते हैं जो आपने फार्मूला प्राप्त किया उसके अकॉर्डिंग। तो हमने देखिए एक आंसर यहाँ पे प्राप्त कर लिया जो कि क्वेश्चन बोला था। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, और कहा था कि जब उस, उसके लिए अधिकतम शक्ति स्थानांतरित तब के लिए, तो अब हम कहेंगे कि लोड पावर, लोड पावर अधिकतम, अधिकतम या मैक्सिमम आर एल द्वारा, यानी by the by the transfer मतलब पावर अधिकतम द्वारा, इंग्लिश में इस तरीके कुछ बोल सकते हैं। तो दोस्तों आपने क्या हो जाएगा, पी एल मैक्स की स्थिति में, मैक्स मतलब अधिकतम होता है। तो गाइस आपने पढ़ा कि भी इस वी टी एच अपान इतना हो जाएगा, बट्टे में यहाँ हो जाएगा फोर इंटू आर एल। यही फार्मूला भी पढ़ा था भाई, आप पिछला देख सकते हैं, मैं दिखा दूं आपको, नहीं तो कहेंगे कि भैया कहाँ से आ गए ये। ये देखो P L is equal to V square upon four, क्योंकि भाई दो वैल्यू दिए तो इसके अकॉर्डिंग रखेंगे, नहीं तो हम इसके अकॉर्डिंग रख सकते थे, लेकिन इसके अकॉर्डिंग वैल्यू है तो यहाँ पे हम रखेंगे V T S equal to इतना। आपको पता है V T S equal to कितना दिया, पंद्रह का स्क्वायर यानी पंद्रह बाई फिफ्टीन बाई फिफ्टीन, फोर गुणे आर एल, आर एल कितना दिया आपका थ्री पॉइंट फाइव से आपके दिए हैं। सो गाइस आप इसको प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे तो पी, यहाँ ध्यान दीजिएगा, पी एल यानी यहाँ पे आपका पी एल जो है यानी पावर जो लोड में है वो मैक्सिमम की स्थिति में गाइस हो जाएगा सोलह यानी सिक्सटीन पॉइंट जीरो सेवन इतना हो जाएगा, जो कि वाट में आएगा। ध्यान दीजिएगा वाट में आएगा, जो कि पावर है, क्योंकि सभी वैल्यू आपकी एक ही यूनिट में थी। तो मैक्सिमम पावर कितनी ट्रांसफर होगी, सो सिक्सटीन वाट होगी, और इसमें जो R L R T S थे उसको हमने यहाँ से फाइंड कर लिया। सो गाइस कुछ इस तरीके से न्यूमेरिकल मिलते हैं। ध्यान रहे कि हमेशा ऐसे न्यूमेरिकल नहीं मिलेंगे, तो हमने आपके लिए रैंडमली एक छोटा सा चूज कर लिया। आ, आपको।